पति पत्नी परिणय बंधन में बंधे तो केवल यही संकल्प न लें कि हमें वंश चलाने के लिए, वंश वृद्धि के लिए हमने परिणय बंधन स्वीकार किया। केवल यही उद्देश्य नहीं होना चाहिए कि वंश वृद्धि के लिए मैंने परिणय बंधन स्वीकार किया है। संतान को जन्म देना तो सरल है, ये तो सभी पशु पक्षी भी जन्म दे देते हैं, बोलो भाई कीट पतंग भी जन्म दे देते हैं। संतान को जन्म देना कठिन नहीं है, साधारण है, सरल है। लेकिन महत्वपूर्ण बात तो यह है कि परिणय बंधन में बंधने के साथ साथ एक संकल्प लेना चाहिए कि मैं संतान को तो जन्म दूंगा ही, लेकिन संस्कारी संतान को जन्म दूंगा। ये मेरा संकल्प है, संस्कारी संतान को जन्म दूंगा। तो मैंने संस्कारी संतान को जन्म दिया है प्रभु, मेरे जीवन में संस्कार है तभी तो आप खोजते खोजते चले आए। तो भगवान बोले बच्चों को बुलाओ। फिर बुलाया, बच्चों को चरण में डाल दिया। भगवान ने कहा कि अब तो पूरा परिवार ना निपट गया। कहे प्रभु सब कुछ ठीक हो गया, लेकिन लक्ष्मण जी ने कहा कि अभी मामा फूफा जीजा रिश्तेदार सब रह गए हैं और 14 साल तक ये बुलाता रहेगा, आप खड़े रहो, पैर पकड़वाते रहो, रावण कंस से कुछ लेना देना नहीं, सीधे अयोध्या चलो वापस। राक्षस बने रहे, क्या दिक्कत की बात है, गंगा उस पार का मैटर है, आप तो इस पार हैं, 14 साल पूरे हो जाएंगे। भगवान ने कहा लक्ष्मण तुम चुप रहो, पहले हम ये तो पूछें कि ये क्या चाह रहा है, मामा फूफा की बात करना चाहता क्या? केवट बोला सुनिए तो प्रभु, ये पूरा गांव हमारा परिवार है और पूरा गांव ही नहीं, ये संपूर्ण आर्यावर्त ही मेरा परिवार है प्रभु। मैं ऐसा नहीं मानता हूं कि पति पत्नी बच्चे ही हमारे परिवार हैं। देखो कितनी पवित्र भावना है, एक प्रजातंत्र में मजदूर के अंदर कितनी पवित्र भावना है। ये प्रजा बोल रही है, बोलो बोल रही है कि नहीं? और राम राज्य का ये पहला नागरिक है, संतों के मत से, आचार्यों के मत से, आध्यात्म के मत से ये राम राज्य का पहला नागरिक है केवट, जिसकी कथा मैं सुना रहा हूं। केवट कहता है पूरा गांव मेरा परिवार है, आप चले जाएंगे और मैं अपने गांव वालों को ना जोड़ पाया आपके चरणों से, तो गांव वालों को भी रोना आएगा और हमें भी पश्चाताप होगा। ये यज्ञ हो रहा है, रुद्र महायज्ञ। चाहते स्वामी जी तो 10, 25, 100, 200 जो विश्वात्म चेतना परिषद के सदस्य हैं उनको बिठाल के उनके साथ में यज्ञ कर लेते, लेकिन पूरा बरगढ़ नगर नहीं, शहर नहीं, पूरा क्षेत्र नहीं, आज इस यज्ञ के माध्यम से उड़ीसा के कई जिले के लोग जुड़ चुके हैं। केवल बरगढ़ जिले के ही नहीं, संबलपुर से भी लोग आ रहे हैं। बोलो आ रहे हैं कि नहीं? रायगढ़ से भी ये बैठे हुए हैं, रायपुर रायपुर, रायगढ़, संबलपुर, कानपुर और जबलपुर। हमारे साथ में दो तीन जो बच्चे हैं वे जबलपुर कानपुर के भी हैं। अटक कटक, क्यों भाई, सब जुड़ गया कि नहीं जुड़ गया? और YouTube channel के माध्यम से तो इस पूरा विश्व जुड़ गया है प्यारे इस यज्ञ से। इसको कहते हैं समत्व का साम्राज्य। तो आज समत्व का साम्राज्य कितना महत्वपूर्ण शब्द है ये, समत्व का साम्राज्य आज विश्वात्म चेतना परिषद के तत्वाधान में बरगढ़ शहर में स्थापित हो चुका है प्यारे, उसका स्थापन हो चुका है यज्ञ के माध्यम से, और धर्म संसद में पास भी हो गया है। बोलो हो गया कि नहीं? धर्म संसद में पास हो गया है। तो केवट ने कहा एक अनुरोध है कि पूरे श्रृंगवेरपुर को आपके चरणों से, भगवान बोले चलो बुला लो सबको। पूरा श्रृंगवेरपुर आया, भगवान के चरणों में गिर पड़ा, भगवान के चरण पखारे, सबको आनंद मिला। भगवान ने कहा क्यों भैया, अब कोई रह गया शेष? अब तो पार करे ही दे। बोले पुरखे और रह गए। पुरखे कौन पुरखे? बोले प्रभु वो पुरखे जो हमारे चले गए। लक्ष्मण जी बोले चले गए तो ऊपर से वो उतारोगे उनको यहाँ धरती पर, फालतू की बात क्यों करते हो ज्यादा? अरे भाई गांव के लोगों तक तो सीमित बात है, लेकिन पुरखे। केवट बोला सुनिए तो सुनिए, हमारे यहां तर्पण की परंपरा है। क्यों भैया तर्पण की परंपरा है कि नहीं? अच्छा, अगर पुरखों जल तर्पण जब हम लोग करते हैं तो पुरखों को वो जल मिलता है कि नहीं मिलता है? ये मान्यता है कि नहीं? अपने इस ओडिशा में भी मान्यता है कि पुरखों के नाम पर तर्पण किया जाता है। तो केवट बोला सुनिए तो, पुरखे उतार नहीं रहे हैं, भगवान के चरण का चरणोदक पुरखों तक पहुंचा रहे हैं। कैसे पहुंचा रहे हैं? बोले पुरखों के नाम से हम चरण पखारेंगे फिर, और चरण पखार के फिर उस चरणोदक से पुरखों के नाम का तर्पण करेंगे, इससे उनका तरण हो जाएगा। इसलिए पद पखार जलपान कर आप सहित परिवार, पितर पार कर प्रवही पुण्य। अब कहता मुदित प्रसन्न होके बैठिए ना, तब करूंगा पार। भगवान ने कहा सीता चलो आगे बढ़ो, अब देर नहीं करना है, नहीं तो पता नहीं कौन सा एक <laughs> अड़ंगा या निवेदन लेकर के आ जाए, अड़ंगा ही मानो उसको, निवेदन करे या अड़ंगा पैदा कर दे। चलो चलो आगे बढ़ो जल्दी। किशोरी जी जैसे ही नाव में चरण रखती हैं, गंगा जी धन्य हो गई। गंगा जी ने कहा कि ये दर्शन का सौभाग्य मिल रहा है, दर्शन का सौभाग्य मिला। और चरण रखने का मतलब है किशोरी जी के कि चरण की सन्निधि प्राप्त हो गई गंगा जी को। बोलो हो गई कि नहीं हो गई? गंगा जी गदगद हो गई। भगवान ने जैसे चरण रखा और प्रसन्न हो गई गंगा जी।
अब केवट ने पतवार हाथ में ली और जैसे ही पतवार हाथ में ली और नाव चलने लगी, लक्ष्मण जी बैठे, जानकी जी बैठी, प्रभु राम बैठे, और जैसे ही पतवार हाथ में और नाव आगे बढ़ी और बीच मझधार में पहुंची तो इसने कहा ओ भूल हो गई, भूल हो गई, भूल हो गई, वो पतवार छोड़ दी। लक्ष्मण जी बोले अब ये क्या हो रहा है प्रभु, ये तो देखो बीच मझधार में पतवार छोड़ के कहता भूल हो गई, भूल हो गई। भूल तो हम लोगों से हुई जो विश्वास में बैठ गए, भूल इससे थोड़ी, भूल तो हम लोगों से हुई जो विश्वास में बैठ गए। क्यों भाई तुम बस में बैठो, बस ही कहते मोटर को, बस में बैठो और बस में बस की 70 सीटें हो या 40 हो 35 हो, जितने की क्षमता वाली बस हो, फुल हो जाए बस। किसके विश्वास पे बैठ गए? ड्राइवर के विश्वास पे बैठे, बैठे कि नहीं कि चलो चालक हमको ले जाएगा। और जैसे ही चालक 80-90 की स्पीड में बस करे और स्टीयरिंग छोड़ के कहे भूल हो गई, भूल हो गई, भूल हो गई, तो जितने बैठने वाले लोग होंगे वो यही कहेंगे भूल हम लोगों से हुई, हम नहीं जानते थे कि बेवकूफ ड्राइवर है कि स्टीयरिंग ही छोड़ देगा। वो कहेगा भूल हो गई, भूल हो गई, भूल हो गई। ये नहीं समझते थे दिमाग खराब है नाव चलाने वाला केवट का। पतवार छोड़ के कहता भूल हो गई, भूल हो गई। भगवान राम बोले तुम मत बोलो, हम पूछ रहे हैं केवट क्या भूल हो गई। लक्ष्मण जी बोले आप कुछ मत बोलो, अभी इनकी भूल हम ठीक किए देते हैं 2 मिनट में, क्या भूल हो गई। पतवार पकड़। केवट बोला सुनो, पतवार हम छुएंगे नहीं, जिंदगी में एक बार भूल कर चुका, अब दोबारा भूल नहीं करूंगा। तो भगवान राम बोले भूल क्या हुई? लक्ष्मण जी बोले यही तो हम भी सुनना चाहते कि भूल क्या हुई। केवट बोला भूल ये हुई कि सारे संसार को आप पार करते हैं और मैं आपको पार करूं, इससे बड़ी भूल और क्या होगी। पूरे संसार की पतवार आपके हाथ में और आपकी पतवार मेरे हाथ में, मुझसे बड़ा अज्ञानी कौन होगा। ये पतवार छोड़ दी, भूल हो गई, भूल हो गई। लक्ष्मण जी बोले भैया अब होगा क्या ये बताओ, होगा क्या? भगवान बोले अब समझ रहे हैं क्या होगा, 9:15 बज गए, अब देखते हैं कि क्या होगा। आगे पुरस्कार वितरण होगा क्यों भाई, और क्या होगा आगे तो अब पुरस्कार वितरण होगा, इसलिए इंतजार तो करना ही पड़ेगा ना। लेकिन अब क्या भगवान ने क्या पूछ रहे हैं हम समझ केवट तुमने पतवार क्यों छोड़ दी, भूल हो गई मुझसे। लक्ष्मण जी बोले पतवार पकड़ रहे हो कि नहीं? तो केवट पहले तो बैठा था और कह रहा था भूल हो गई प्रभु, और जैसे ही लक्ष्मण जी ने धनुष बाण उठाया तो केवट सीधा भगवान नाव ही में लेट गया, पूरी नाव में लेट ही गया। लक्ष्मण जी बोले ये बिस्तर है क्या, इसको क्या मान रहे हो, ये बिस्तर है जो यहां लेटे हो, नाव में कोई लेटता है और तुम लेट रहे हो।
केवट बोला हम लेटे ही हैं, तो नाव कौन चलाएगा? कहे राम जी। सारे संसार की नाव चलाते हैं तो हमारी नाव नहीं चलाएंगे क्या? हमारी नाव से क्या दुश्मनी है, क्या विरोध है? इसलिए हम तो प्रार्थना कर रहे हैं प्रभु से कि आप ही पतवार पकड़ लीजिए, नाव को पार करिए, क्योंकि हमने तो अपना संपूर्ण भार आपके चरणारविंदों में समर्पण कर दिया है, समर्पित कर दिया है, पूरा समर्पण कर चुका हूं मैं। इसलिए राम जी हमारे सब काम कर रहे हैं। लक्ष्मण जी ने कहा तुम क्या कर रहे हो? तो लेटे लेटे केवट गा रहा है, हम राम के सहारे आराम कर रहे हैं। हम तो राम जी के सहारे आराम कर रहे हैं। क्या कर रहे हैं? आराम कर रहे हैं। बोलो, समर्पण भगवान के चरणारविंदों में हो जाए तो सारी जिम्मेदारी पार करने की किसकी है? भगवान की है। इसलिए मैं सत्य कहता हूं, सारी दुनिया कहती है कि केवट ने राम को पार किया है, लेकिन मैं तो कहता हूं कि केवट ने राम को पार नहीं किया है, बल्कि राम जी ने केवट के माध्यम से संपूर्ण भक्तों को पार कर दिया है, उद्धार कर दिया है। यह है आज की।